नमस्कार दोस्तों, welcome to my channel Examstore. Examstore channel में मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। फ्रेंड, बात करने वाले हैं UP Board एग्ज़ाम को लेकर 2021 कि कब इस एग्ज़ाम को कंडक्ट कराया जाएगा। जी हाँ दोस्तों, बहुत सारे जो है इसके फेक वीडियो भी आपको देखने को मिले होंगे कि इसका एग्ज़ाम जो है अप्रैल में कंडक्ट करा दिया जाएगा, मार्च में करा दिया जाएगा। तो मैं आज इन सबको क्लियर करने वाला हूँ कि आपका एग्ज़ाम जो है कब कराया जाएगा। बिल्कुल आपको प्रूफ के साथ भी मैं दिखाऊंगा कि कब तक ये एग्ज़ाम जो है क्लियर होगा। जी हाँ दोस्तों, और इसका रिजल्ट भी है आपको सीबीएसई से पहले मिल जाएगा। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल सही है जो जानकारी आपको मिल रही है। मैं आपको बता दूं कि अभी यूपी में पंचायत चुनाव होने वाले हैं, इसके वजह से आपका जो है अप्रैल मंथ तक पूरा इस चुनाव में चला जाएगा। यानी अप्रैल के बाद मई मंथ में जो है आप लोगों का एग्ज़ाम स्टार्ट होने वाला है। चलिए मैं आपको दिखा भी देता हूं कि जो जानकारी हमें कहां से प्राप्त हुई है सब आपको दिखाता हूं। तो अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले जाके चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और बेल बटन पर क्लिक कर दीजिए, जिससे मैं कोई भी लेटेस्ट वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। UP Board दसवीं और बारहवीं की परीक्षा मई में होने की उम्मीद है। तो चलिए मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ। तो गाइस, जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं, पंचायत चुनाव 30 अप्रैल तक कराने के हाईकोर्ट के आदेश से अब UP Board परीक्षा का टाइम टेबल घोषित होने की उम्मीद भी बढ़ गई है। हाई स्कूल और इंटरमीडिएट परीक्षा के लिए पंजीकृत छप्पन लाख से अधिक छात्र छात्राओं की परीक्षा मई में होने के आसार हैं। यहाँ देख सकते हैं आपका एग्जाम जो है कंडक्ट होने वाला है कब, मई में होने के आसार है, क्योंकि अभी पंचायत चुनाव ही तीस अप्रैल तक कराने के लिए हाईकोर्ट का आदेश है, तो इसको टाला नहीं जा सकता है फ्रेंड। तो आप लोग का एग्ज़ाम जो होगा वो मई से एग्ज़ाम स्टार्ट हो सकता है। बोर्ड सचिव दिव्यकांत शुक्ल ने 13 अगस्त को जारी शैक्षणिक पंचांग में मार्च या अप्रैल में बोर्ड परीक्षा कराने का समय दिया था। इन्होंने जो आपके सचिव हैं UP Board के दिव्यकांत शुक्ला ने, इन्होंने दिया था कि मार्च या अप्रैल में बोर्ड परीक्षा कराने का समय दिया था, लेकिन बदले हालात में मई में ही दसवीं और बारहवीं की परीक्षा कराने की प्रबल संभावना है। लेकिन जब से ये हाईकोर्ट ने 30 अप्रैल तक पंचायत चुनाव को ख़त्म कराने की बात कही है, तब से ये हालात बदल गए हैं और आप लोग का एग्ज़ाम जो है मई में दसवीं और बारहवीं की परीक्षा कराने की प्रबल संभावना है। अब तक पंचायत चुनाव की स्थिति स्पष्ट न होने के कारण प्रदेश सरकार परीक्षा तिथि तय नहीं कर पा रही थी, क्योंकि चुनाव और परीक्षा दोनों में बड़ी संख्या में शिक्षकों की ही ड्यूटी लगती है। यही कारण है कि दोनों को एक साथ नहीं कराया जा सकता। परीक्षा का टाइम टेबल भी नहीं बनाया जा सकता था। हाईकोर्ट का आदेश आने के बाद अब UP Board के अफसर शासन के आदेश का इंतजार कर रहे हैं। शासन का निर्देश मिलने के बाद बोर्ड परीक्षा का टाइम टेबल बनाकर मंजूरी के लिए भेजा जाएगा। तो फ्रेंड यहाँ देख सकते हैं, अब जो है शासन को भी मंजूरी मिल जाएगी, उसके बाद ये टाइम टेबल बनाकर भेजा जाएगा। सीबीएसई से पहले परिणाम आने का अनुमान है, तो आप लोगों का रिजल्ट जो है सीबीएसई से पहले आ जाएगा, जो मैंने आपको शुरू में ही बताया। सीबीएसई ने 4 मई से बोर्ड परीक्षा कराने का टाइम टेबल जारी किया है और सीबीएसई की दसवीं की परीक्षा 4 मई से 7 जून तक, वहीं बारहवीं की परीक्षा 4 मई से 11 जून तक चलेगी।
UP Board की परीक्षाएँ अब सिर्फ पंद्रह दिन में होने लगी हैं। कॉपी जांचने में भी पंद्रह दिन का समय लगता है, इसलिए टाइम टेबल जारी करने में भले UP Board पिछड़ गया हो, लेकिन रिजल्ट घोषित करने में सीबीएसई से आगे रहने की उम्मीद है। तो फ्रेंड यहाँ देख सकते हैं UP Board जो है भले अपना स्कीम या time table date sheet late से जारी करता है, लेकिन अपना रिजल्ट जो है वो सीबीएसई से आगे जारी करने की उम्मीद है। 2021 की बोर्ड परीक्षा में बच्चों की संख्या कितनी है, तो यहाँ देख सकते हैं उनतीस लाख चौरानवे हज़ार तीन सौ बारह हाई स्कूल में पंजीकृत बच्चे हैं, वहीं छब्बीस लाख नौ हज़ार पाँच सौ एक छात्र इंटरमीडिएट परीक्षा में हैं। तो टोटल ये रहे कैंडिडेट 2021 की बोर्ड परीक्षा में इस बार ये स्टूडेंट बैठने वाले हैं। तो गाइज ये रहा ओवरऑल जो मैंने आपके साथ शेयर की। पल पल आपको लेटेस्ट खबर व प्रतियोगी परीक्षाओं की भी तैयारी मिलेगी, तो आप लोग हमसे जुड़े रहने के लिए प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और बेल बटन पर जरूर क्लिक करें, जिससे मैं कोई भी लेटेस्ट वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद दोस्तों।